नमश्कार मैं हूँ पुनिपरसुन वाजपई दस्तक में आपका स्वागत है ग्रेमंत्री राज्ञासिंग लोटाए लेकिन सार्क सम्मेलन में उन्होंने कहा क्या पाकिस्तान का नाम नहीं लिया जो बात सीधे सीधे कही गई जरा इसे सुन लीजे और देख लीजे उन्होंने एक के बाद एक जिक्र किया पहला जिक्रिये आतंकवाद का महिमा मंदन या सरक्षन देना सही नहीं है किसी एक देश का आतंगवादी दूसरे देश के लिए शहीद का दर्जा कैसे दिया जा सकता है जो भी आतंगवादियों को मदद बढ़ावा पना सुरक्षा देगा उसके खिलाफ कारवाई होनी चाहिए सर्फ आतंगवादी आतंगवादी संगटनों नहीं बल्कि मदद करने वाले व्यक्ती संस्थान देश पर भी कारवाई होनी चाहिए और अच्छा या बुरा आतंगवाद कुछ नहीं होता है चाहिए वो सरकार समर्थक आतंगवाद हो या नौन स्टेर प्रेयर कारवाई होनी चाहिए सर्फ आतंगवादी आतंगवादी संगटनों के मद्दे नजर ही इस रूप में नहीं सोचा जाना चाहिए लेकिन ये सारी चीजे जो हम आपको बता रहे हैं इसको ब्लैक आउट कर दिया गया पाकिस्तान में हम इस पर रिपोर्ट जरूर दिखाएंगे लेकिन जब वो लौटे तो उन्होंने क्या कहा तो हर जहन में सवाल यह भी है कि नवंबर में सार्क समेलन में क्या प्रथानमंत्री जाएंगे और जो कहा गया उसका ब्लैक आउट वहां पर क्यों हो गया हम आपको रिपोर्ट दिखाएंगे लेकिन आज दस्तक में शुरूआत कर रहे हैं गाए हमारी माता इस वात का जिक्र बार बार होते रहा किया जाते रहा इस दौर में लगा ऐसा गाए सियासी तोर पर बना दी गई है लेकिन आईए आज हम कुछ हालात ऐसे दिखलाते हैं जिसको देख कर हो सकता है आपकी रूप कांप जाए क्योंकि गाए पॉलिटिकल गाए जी एक ऐसी सोच इस दौर में आई तो हमने भी अपने रिपोर्टर्स को कहा जरा जाके टटोली है अलग अलग जगाओं पर गौशालाओं का हाल ही देख लीजिए और जो नजारा अब रिपोर्ट में आप देखने जा रहे हैं ज़रा सहम कर बैठी और देखिए इसे कि अपने बीचराइक तेठाओं रोजिना कदरी गाही मरी जा अभी गाराते डारे पींड़े जो को कहा राया तूप माय गाही मरी हैंगी यह सरकारी गोशाला है और गायों की हालत इतनी खराब कि देखने वालों की रूख आप जाए कीचर में फसी भूख से ताट ताप कर जान देती गायों की संख्या गिनने लगेंगे तो शर्म आ जाएगी कि जिस देश में गाय की पूजा होती है उन गायों को सरकारी गोशाला में भी देखने वाला कोई नहीं और ये हालात उस राज्ज में जहां की मुखमंत्री ने महज दस महीने पहले ही 6 अक्टूबर 2015 को जैपुर की जनपत पर जनसमू को गो सिवा की शपत कुछ इस तरीके से दिलाई थी मैं गोव माता को समस्त प्राणियों का प्रतीक मांकर उसकी पुजा करती हूँ और इसके बाद वकाईदा राजस्थान में गोव मंत्राले बना दिया गया । बच्चों के स्कूली पाठिकरम में गाय का पाठ भी जोड दिया गया तो बच्चे गाए पर पढ़ने लगे लेकिन पीते दस महीने में यह तो किसी बच्चे ने नहीं पढ़ा होगा कि सरकारी गौशाला में गाए को सरकार ना चारा देती है और ना पानी और गाए मर जाती है जी इन दस महीनों में गव पालन की इस्तिती क्या है ये आपके सामने है और ये हालात भी राजस्थान के किसी दूसरे छोर के नहीं बलकि जैपूर में मुक्खमंत्री वसंद्रा राजे सिंधिया के दफ्तर से मेच 25 किलो मीटर की दूरी पर सरकारी हिनोनिया गोशाला के हालात है गोशाला में ही भूग प्यास से बिहाल गाय दम तोड़ रही है लेकिन किसी को फर्क नहीं पड़ता गायों को किस तरह से चारा नहीं दिया जा रहा है जब हमारी टीम यहां पर आई है तो हमारी टीम के साथ चारा लेके आए हैं और चारा के पीछे देखे किस तरह से गाय भाग रही हैं आप समझ सकते हैं कि गाएं कितनी भूके हैं किस तरह से कीचर में दौर दौर के भाग रही हैं यहां से ट्रैक्टर वाला सिर्फ अंदर आया है और एक बाद चारा दिखाया है और पूरा कब जितनी जितनी गाएं थी सब भूकी हुई गाएं दौर पढ़ी हो उस ट्रैक्टर के पीछे गाए के शब सड रहे हैं इससे बिमारी फैल रही है इस फैलती बिमारी से और भी गाएं मर जाएंगी लेकिन किसी को फर्क नहीं पड़ता बीते दस दिनों में 200 गाएं भूक प्यास से तड़प कर मर चुकी है लेकिन किसी को फिक्र ही नहीं है जो डौक्टर इलाज के लिए पहुँचे उनका कहना है हर दिन 20 गाएं मर रही है और कुछ गाएं को दिखा कर बकाएदा डौक्टर ही बताते हैं कि उनकी उम्र अगले 48 घंटे से ज्यादा नहीं है खुद ही उनकी बात सुन लीजिए किचण उत्पन हुआ है ये दो बरसात की वज़े से हुआ है और दूसरा क्या है जो समझे आ रही है वो लेबर की स्ट्राइक चल रही है 21 तारिक से तो चारा पनी नहीं मिल रहा है पशुओं को अभी जैसे ये अनिमल उतरे हैं आपके सामने इस कंडिशन में आई सीउ में आए हैं ये अनिमल बाड़ों से तो इस गौशाला में तकरीबन आठ हजार गाये हैं जिनकी देखभाल के लिए दोसो मज़़ूर है लेकिन इन मज़़ूरों को बीते पांच महीने से तनख्वा ही नहीं मिली यानि गौशाला के मज़़ूरों को देने के लिए क्या वाकिश सरकार के पास पैसा नहीं है या इनका पैसा भी कोई दूसरा उड़ा ले जाता है और तंग आकर इन मज़़ूरों ने जब काम बंद कर दिया तो इने पैसा तो नहीं दिया गया उल्टे पुलिस ने यहां आकर लाटिया बांची सभी के खिराब मुकदमा दायर कर लिया गया महिला यहां से छोड़ कर भाग गया तो 21 जुलाई से गौशाला में बंदी गायों को पानी कौन देगा चारा कौन देगा यह कोई नहीं जानता और गाय मरी पड़ी है तो इने उठाएगा कौन यह भी कोई नहीं जानता तो रूख अपाने वाली इन तस्वीरों को देखते हुए जराई सच को भी सुन लीजिए कि इस हिंगोनिया गौशाला के हाल जिसे आप देख रहे हैं उसका सालाना बजट साड़े तीन कौड रुपय का है और ये रुपया गाय की जगा कौन ड़कार लेता है ये घपला गोटाला नहीं बलकि सीधे सीधे हत्या है लेकिन फिक्र किसे है शरत कुमार जैपूर आज तक साड़े तीन करोड सिर्फ इस कोशाला के तहत बजट है और इस्तिती ये है जो आपने देखी लेकिन जो अधिकारी इसे देखते हैं जरा उनकी बात भी सुन लीजे ये दो अधिकारी जिस बात का जिटने देख 14 की बड़ाने की कोशिज कर रहे है ये दो अधिकारी जिस बात का खिक्र कर रहे थे दरसल 21 तारीक के बात से ये भी यहाँ पर नहीं आया नहीं है पता चला अस तक की टीम गई तो पहुच गए लेकिन मसला इतना वर गोशाला तक्सीम इतने ही है गाय को लेकर मसला तो यह है कि इस देश में गोचारन की जमीन होनी चाहिए सुप्रीम कोट की रूलिंग है आप उतनी जमीन रखेंगे गाउं दर गाउं में लेकिन उसे भी हडप लेगा और हडपने वाले में और कोई नहीं वही राजनेता वही दबंगई वही सरकार है मसला सिर्फ राजस्थान का नहीं देश के किसी भी हिस्से में गोशाला देखकर आपके जहन में ये सवाल खड़ा हो सकता है कि सरकार के पास गाई के लिए चारा तक नहीं है पानी भी नहीं है या फिर बजट ही नहीं है तो जरा इसे भी समझ ले महच गोशाला दर गोशाला की हालत बिगड़ी हुई नहीं है बलकि देश भर में बकाईदा गायों को चराने के लिए जो जमीन कानूनन होनी चाहिए उस पर भी कहीं सरकार के ताकतवर नेताओं ने तो कहीं दबंगों नहीं कबजा कर लिया सरकार की स्पेस भी सिदी अस्तक्षेप और पूरी इस जमीनों को लेके सरकार ने कोई निती निदा रड़त ने की और जो पुराने समय से जो जमीने थी एवन मुगलों से अंग्रेजों ने जिस जमीन को बरकरार रखा तो आने वाली आज प्रियोजनाई थी उन सब में इन जमीनों को सस्ते में लूट लिया जी वागई राजज दर राजज गौचारन जमीन ही सरकारों ने हड़ लिया तो बैचारी गाय क्या करें मसलन हमने बात राजस्थान से शुरू की थी तो जैपूर सांगनेर में 21 हजजार भीगा गौचारन जमीन पर कबजा सरकार नहीं कर लिया शाहपूर में 3667 भीगा जमीन पर अवैद कबजा कर लिया गया है फागी में गौचारन की 90 भीगा जमीन हड़ अपली गई यानि एक तरफ सुप्रीम कोट का फैसला है कि गौचारन जमीन पर सरकारे तभी कबजा करें जब उसकी एवज में दूसरी जगा जमीन दे दे लेकिन कमोवेश हर राज में गौचारन की हज़ारो हज़ार हेक्टियर जमीन पर कबजा किया जा चुका है पंजाब में सवालाखेकर गौचारन जमीन तो हरियाना में तक्री बन डेर लाख हेक्टियर जमीन पर दभंग नेताओं का ही कबजा है जितनी भी सरकारें आज बात करते हैं तो अर्याना की पंजाब की तो उन सारी जगे कोई उपर जो उक्षन इनलीगल उक्षन जबकि सुप्रीम कोर्ट का इस पर सीधा जो आदेस है उन सारी हाई कोर्ट के आदेस हैं तो उनकी इंप्लिमेंटेशन और ओर्डर की कोई भी मानने ना हो के सरकार अपनी मन मानी ताना साही हाट दर्मिता लाल फीता साही के चलते जबरदस्ती ये जो नीतिया हैं लागू करके आउक्षन करा रही है इनलीगल तोर पे और गुजरात मॉडल में तो गौचारन जमीन की जगा ही नहीं है कोकि राज्य के 33 जिलो में गौचारन के लिए तकरीबन 40 लाख हेक्टियर जमीन होनी चाही है लेकिन गौचारन की जमीन बची है साड़े 8 लाख हेक्टियर यानि तकरीबन 32 लाख हेक्टियर गौचारन की तो सवाल कहीं बड़ा है कि आखिर गायों को लेकर क्या वाकई देश समवेधन शील है क्योंकि एक तरफ गौचारन की जमीन जब हलपी जा रही है तो फिर चारा बचेगा कहां जमीन नहीं है और उसके बाद बचेट भी नहीं होगा तो फिर पानी भी कौन पिलाएगा इसलिए क्योंकि पशु कल्यान बोर्ड की माने तो गाये पर हर दिन खर्च 100 रुपए होना चाहिए लेकिन एक गाये पर खर्च होते हैं महज 2 रुपए इसलिए सडक पर मरने वाली हर गाये के पेट से कम से कम 30 किलो प्लास्टिक कच्रा निकलता है और सबसे बड़ा सच तो यही कि भारतिये पशु कल्यान बोर्ड का जो बजट 2011-12 में 21 करोड 70 लाक रुपए था वो 2015-16 में घटकर 7 करोड 80 लाक रुपए हो गया है इस मुश्किल इस्तिती में किस बात का जिक्र किया जाए इस देश के भीतर तो एक नई स्तिती आ गई है जिसमें रोटी भी मजब के नाम पर छिनी जा रही है वो जैन के मदर्सों में पढ़ने वाले इन बच्चों को इन दिनों मिड़े मील नहीं मिल रहा और बच्चों को दोपहर का खाना इसलिए नहीं मिल रहा क्योंकि मदर्से चलाने वालों का कहना है मिड़े मील देने वाली संस्था खाना उजा पाठ करके बनाती है यानि रोटी के बीच भी धार्मिक कर्मकांड आ गया तरसल 2011 में भी तक मदरसे संचालिज सुसाइटी को ही मिड़े मिलका ठेका मिला था लेकिन एक अगस से जिला पंचायत ने बाहर की संस्था को ठेका दे दिया वैसे मदरसों के बच्चों को उनके स्वात के मुताबिक अलग खाना दिया जाता रहा है लिहाजा कुछ बरस पहले एसकों से मिड़े मिल लेने से भी मदरसों ने इनकार कर दिया था लेकिन बड़ा सवाल यही कि जिस तरीके से 21 मदरसों ने धार्मी कर्मकांट की वज़ा से रोटी बंद कर दी है तो सवाल तो भूक का है और बच्चों को खाना मिले इसकी जिम्मेदारी प्रशाशन की भी है और मदरसे संचालित करने वालों की भी लेकिन मिड़े मिल पर ही धार्मी कर्मकांट का साया पढ़ जाएगा ये किसने सोचा होगा और ऐसे में अब दोश किसे दिया जाए संदीप कुल्सरेस्ट उज्जेन आज तक बड़ी मोटी लकीर है लेकिन सियासत बेहत महीन तरीके से इस मोटी लकीर पर भी च्छा जाती है और अपने तरीके से कहीं जादा मोटी लकीर खिचते हुए दो हिस्सों में इस्तितियों को बाट देती है लेकिन आईए सियासत के इस मोट पर वाकई लक्ष्मन रेखा कौन खीच रहा है और कैसे खीच रहा है बिजली कमपनीयों का भरली खेल बरस्टा चाहर बंद करने के लिए भेंजा था यहान यह चोटे छोटेचय ट्रांस्फर पोंश्टिंग में डला लिया और उसके बार जो और यह जातShirt आता शोटेच chlor Brothers में रिश्वत बंद करने लिए पहले पैसा करके बेस्थ किए वो चीज़े साफ करनेगी कियों इतना पैसा कर करके दिल्ली में विधायग मैं चुने जाते हैं पैसा कि विधाज़ां चुनी जाती हैं फिर सरकार चेहें किउ मेनधियर क्यों लिजु के हुए किसान को तो पचास लाग में संतोष करना पड़ेगा पाइगाrama है इनको किसान से 50 लाग रुपे में लेकर 3 करोड में बेचेगा हमने इस धंदे को बंद किया हमने का किसान को सीधे 3 करोड मिलने चाहिए सवाल गवर्नेंस का, सवाल कॉंस्ट्यूशन का, सवाल सिस्टम का, सवाल डेमोक्रेसी यानि लोकतंत्र का हाई कोट ने फैसला दिया, LG दिल्ली के बॉस है कुछ सवाल उठेंगे सुप्रीम कोट में, कोई मामला सुप्रीम कोट में जा रहा है, कौन-कौन से सवाल ने जरा आईए, समझ लेते है पहला सवाल अगर LG ही प्रशाषनिक प्रमुक है तो दिल्ली के मुखमंत्री की वैधानिक इस्तिती है क्या दूसरा सवाल, अगर दिल्ली सरकार LG की इजाज़त बगएर कानून नहीं बना सकती तो जनता ने दिल्ली सरकार को चुना क्यों तीसरा सवाल, अगर नितिकत फैसले LG को लेने है तो दिल्ली विधान सभा की बैटकों में होता क्या है या अब होगा क्या है चौथा सवाल, सचवाले और विधान सभा के अधिकारी करमचारी किस की सुनेंगे LG की, सीम की बश्टाचार के मामलों पर जाच बिना LG के नहीं तो फिर मंत्री और विधायक करेंगे क्या जनता अपनी शिकायत LG से करे या दिल्ली के मुखमंत्री से करे अगर LG को ही सारे अधिकार तो विधायकों को तनख्वा किस लिए दी जाए जनता की गाड़ी कमाई पर पहले चुनाओ फिर सरकार चलाने पर पैसा खर्च किया ही क्यों गया अगर LG ही बॉस तो हर पार्टी के चुनावी घोशना पत्र में जनता के वादों का आधार क्या था हर पार्टीकल पार्टी का मैनिफेस्टो जनता को क्यों लुबा रहा था LG और CM के संगर्ष में दिल्ली की दो करोड जनता के परती जिम्मेदार कौन होगा ये दस सवाल है जाहिरे सुप्रीम कोर्ट में इसका जिक्र होगा लेकिन एक सवाल और भी है ये विधायक चुनकर राजसभा में भी भेशते हैं किसी को तीन सांसद राजसभा में हैं फिर जिनके पास कोई अधिकार नहीं वो चुनके वहां कैसे भेज रहे हैं सायोग से तीनों फिल्हाल कॉंग्रिस के हैं वहां कई कमिटियों के वो चेर्मन हैं उनका काम क्या है? बहुत तेरे सवाल उठेंगे इस सब के बाद लेकिन सुप्रिम कोट की व्याख्या का इंतिजार करना होगा लेकिन एक लक्षवन रेखा राजनाथ सिंग ने खीची और इसके बाद पाकिस्तान ने उनके भाशन को सेंसर कर दिया ये सार्क समेलन में ग्रहमंत्री राजनाथ सिंग के भाशन का वो हिस्सा है जिसे पाकिस्तान में सेंसर कर दिया गया राजनाथ के भाशन के शुरू होने से पहले सभी मीडिया कर्मियों को समेलन कक्ष से बाहर कर दिया गया किसी भी न्यूज चैनल या न्यूज एजनसी को वहां बैटने की जाज़त नहीं दी गई सिर्फ पाकिस्तान के सरकारी न्यूज एजनसी पी टीवी कोही राजनात के भाशन के दौर में बैटने या रेकॉड करने की जाज़त दी लेकिन भाशन का प्रसारन करने की जाज़त पी टीवी को भी नहीं थी यानि पहली बार जिस सार्क को बनाया ही गया शांती बरकरार रखने के लिए शांती की वही मर्यादा सार्क सम्मेलन में राजनात के भाशन को सेंसर कर पाकिस्तान ने तोड़नी शुरू की राजनात ने अपने भाशन में पाकिस्तान को कड़ घरे में खड़ा कर सीधे कहा किसी एक देश का आतंकवादी दूसरे देश में शहीद या सुतंतरता सेंनानी कैसे हो सकता है तो पाकिस्तान के ग्रहमंत्री निजार खान ने अपने भाशन में जवाब देने की जगा कश्मीर का राक छिड़ दिया राजना सिंग ने पाकिस्तान का नाम लिये बगएर जब सीधे कहा जो आतंकवात को या आतंकवादियों को मदद बढ़ावा पना, सुरक्षा या किसी भी प्रकार का संयोग दे रहे हैं उन्हें अलग थलग करने की जुर्रत है तो पाकिस्तान के ग्रह मंत्री ने आतंकवाद के खिलाफ शुरू किये गए एक्शन प्लान जबरे अजब का जिक्र किया राजना सिंग ने मुंबई पठान कोड काबोल ढाका पर हुए हमलों का जिक्र करते हुए जब सीधे कहा आतंकवाद को अच्छे या बुरे में नहीं बाटा जा सकता समर्थन कोई भी करे उसके खिलाफ कारवाई करनी चाहिए चाहे वो सरकार समर्थक आतंकवाद हो या नन स्टेट एक्टर हो तो पाकिस्तान के ग्रह मंत्री ने पाकिस्तान में हुए आतंकी हमलों का जिक्र कर खुद को आतंक से कहीं ज़्यादा खायल बताया और सारक सम्मेलन में तनाव इस हद तक बढ़ा कि दोनों देशों के ग्रह मंत्रियों ने काइड़े से हाथ तक नहीं मिलाया राजनाथ पाकिस्तान के ग्रेमंत्री चौधरी निसार अली खान के लंच में शामिल भी नहीं हुए और निसार खान जब प्रेस से मुखातिब हुए तो तलखी लेजें में मुझे में दिल्ली पहुचने पर जब पत्रकारों ने राजनाथ सिंग से सवाल किये तो राजनाथ सिंग ने मुस्कुराते हुए कुछ यूँ कहा तो सवाल अब यही कि नवंबर में साख समेलन में इसी तरह प्रधान मंत्री मोधी भी शामिल होने जाएंगे या उससे पहले ही पाकिस्तान को सीख देने के लिए लोसी मिटे की या फिर सारी निगाहें अब जाटी की है चीन पर क्योंकि अगले हफते चीन के विदेश मंत्री वांग जी को भारत आना है और फिर G20 समिट के लिए 4-5 सिदंबर को प्रधान मंत्री मोधी को चीन जाना है और इस दौर में हर कोई देख समझ रहा है कि भारत पाकिस्तान को लेकर पहली बार चीन और अमेरिका भी पट गए है चलिए इस स्थिति में भारत और पाकिस्तान लेकिन सवाल गीत संगीत का भी है किशोर कुमार का जन्म दिन का मौका है